तमने एक प्रस्णे पुछो छे के जे चेस्ट कॉम्प्रेशन ये पन होई छे तो ये शू होई छे ने मा कई दिते आपड़े कार्य करी शेगाए अपने पहले बाड़क ने चार क्वेशन पुछी ने आपड़े आगर जोयू पाची ब्रीधिंग नथी करतू तो अपने इने स्टिमूलेशन आपियो वांप केर आपियो पच्छी पन ना थायू तो आपने पॉजिटिव प्रेश्य वेंटिलेशन आपियो अंभू बाग थ छता अपने एवरी 30 सेकेंड में आपने जो यू नथी थतू तो इंट्यूबेशन करिऊ हवे पन अजी बाड़क नू सुधार मा नथी हार्ट्रेट अजी फॉल थता जाये छे तो आपने इनी साथे जालू करता हो चेस्ट कंप्रेशन तो चेस्ट कंप्रेशन में सू काम क आपने मदद करिए के एनू काड़ी एक आउटपूड यू अपने लुही आखा शरी मा पहुंचाड़े छे एफेक्टिव कंप्रेशन नथी करतू तो एना माटे आपने मदद करता होई छे तो चेस्ट कंप्रेशन बे टेखनीक ना होई छे एक आपने जो यू जही तो त करिए अने थम टेक्नीक होई अने बीजू एक होई छे टू फिंगर टेक्नीक तो तमने बनने बताओ कि आपने बाड़क नी नॉमली सामेनी बाजुगें के अंबू कर वाड़ा ने इंटुबेशन कर वाड़ा हेड एंड साते उभावाई छे अले बाकी जे चेस्ट कंप् अने लोवर वन थर्ड इना जंक्षन उपर आपने बनने थम आवी रीते राखवाना होई छे अने पचिती आपने इने प्रेस करवानू स्टार्ट करू जोई तमारे इटलू ध्यान राखवानू छे हल्कू कंप्रेशन कोई इफेक्ट नहीं आपे तमारे एट लीस्ट व प्रेशर आवी रीते आपी सुं बराबाचे आएक थाई आपणी डू थम टेक्निक हावे छे आपनी फिंगर टेक्निक तो फिंगर टेक्निक मां सुए छे फर्स्ट और ने सेकेंड फिंगर ए सेम पोजिशन जे अपर टू थर्ड और लोवर वन थर्ड अव चंक्षन आप तो त्या आगर राखी और इने प्रेस करवानू चे ए ध्यान राखू कि आम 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 नौ चाले अहीं तीच प्रेशर एक जवू जोई है चे तम्हें सिद्धू आम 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 ससे तो तमने इफेक्टिव प्रेशर आउसे आप बनने टेक्निक मां कमफर्टेबल वधारे सारू आउटकम आपा वाड़ी धाम टेक्निक चे तम्हें लांबो टाइम पर इससिटेशन थोड़ू करूँ होई तो पन तम्हें करी सको चो सारू प्रेशर पन व्यवस्तित आपी सको चो और इननू रिजल्ट पन आपनने श्टाडिक मां कीदू चे के वधारे स प्रेफरेबल हमेशा थम टेक्निक वापर जो पन वच्ची थरू थाकिया नोफ आवियू तो तम्हें आ टेक्निक पड यूस करी सको चो हवे आमाँ चेस्ट कंप्रेशन खाली एकलू नथी आपन होतू हमेशा तम्हारे अम्बू बैग इंटुबेशन चाले चे एनी साथ ने चेस्ट कंप्रेशन आपपानू होई चे तो एमां कई रीति आपो चो तमारे ध्यान नाख़वन होचे कि जहरे अम्बू बैग आपो चो तेरे अरे अम्बू बैग नू आप पू आ जोए कारण के हूं एक्सपांड करवाने च्राय करो चो लंग्स नी और तम्हें प् पॉजिटिव प्रेश्र वेंटिलेशन आपूछू तो आपड़ेमा स्टार्ट करें आपड़ेमा 1 & 2 & 3 & पची से सामे ओड़ो होसे एन एक ब्रीद आपसे यहना आपड़ेशू करीशू तो केके 1 & 2 & 3 & पची बोल से ब्रीद आपके ओड़ेमा चेस्ट कंप्रेशन वधारे इंपोर्टन छे अन्ने आपड़ेमा पची आप पानों चे यह बनने टॉन बाई टॉन थाय एक बीजा साथे कोडिनेट हो जोई ए एक जोनाय लाउडली ब चेस्ट कंप्रेशन अन्ने 30 ब्रीधी यहले 90 इवेंट्स आवारे एक मिनिट माँ पते यह स्पीड है चालवानु होई छे तो आपड़े इन्हें चेस्ट कंप्रेशन कही सके के आई एफेक्टिव आउत तुव होई छे 90 इवेंट पर मिनिट इतले कदाच मने लागे जै के साइट सेकंड नी मिनिट होई तो कदाच एक करता पन ओच्छी सेकंड नी अंदर आपड़े एक्टिव रहान होई जै तो ज आपड़े एक बालक ने बचावी शेकिया ने मेड़ा में जै कहूं के जोड़े एक करवा माटे जो यह अथवा तो कोई पन वन एंट टू एंड ब्रीध बोले त्यारे ब्रीधिंग करा उतो है तो यह समय माटे जो यह अब दनी पन अकदाच एक आसिस्टन जोड़े होई तो एक फाइद रहे तो होई जै हवे एक मारो प्रस्ण है यह होचे के आनी अंदर क अब ड्रग के मेडिसीन डॉक्टर स्वा परता होई जै के के विशे थोड़ों के ख्याला आप शो हमें आपने जिम करिया होता हमां आपने अल्मोस्ट एक मिनिट चुथी आपने आप चालू राक्यों के वन एंड टू एंड त्री एंड ब्रीध आन तो आमां पच्छी प आपने चेस्ट कंप्रेशन और ब्रीधिंग आपना तो एक विगो नाखवानी होई छे अगर तमने पेरिफरल विगो मड़ी जती होई तो बहुत सारू आच्छे तो एमां इजीली ड्रॉग अगर ना थाई तो अंबलिकल वेन नाख लाइन नाखवानी होई छे तमने इम एनू हलन चलन अजी पन ओचू छे तो एमा एक फ्लूइड आपनू होई छे के जे कही आपने 10 ml पर kg किमके नाणा बाड़को ना वजन ना प्रमाणे बदी वस्तु जती होई छे तो बाड़क 2 kg नू होई तो 20 ml अनॉमल सलाइन आपने इने विगो माथी बोलस आपता होई ए एड्रिणानी इंजेक्शन 0.01 to 0.03 mg per kg per dose ना हिसाब आपनू होई छे पड़े ए एड्रिणानी जेहू तमें इंजेक्शन आपो एना पची 1 ml ns पाछड बोलस आपू पड़े छे कारण के एटलू अमांट तमारू बो अच्छू छे अने इनू सर्कुलेशन बो पूर हाट सुधी पौँचे एना माटे आपने पाछड बोलस आपिये छे एको खत आपियो तमें वाराज होई सको छो कि ना अजीपन 3-4 मिनिट्स मा पेशन नू इंप्रूमेंग नथी तो यहीते 3 डोस तमें माक्सिमाम आपी सको छो कि एना मां इंप्रूमेंट जोवा माटे क कि पच्छी 3 डोस पच्छी पन नथी आऊतु तो आपने पच्छी 4 वार्खत आपता न थी के नू हाट मा एकलू बदू डायमेंज थाई चुकियो छे एना माटे यहला मेन कौमली बे ड्रग वापरवाना अपने ध्यान राखवानू कि नॉमल सलाइन चे अने इंजेक्श सब्सक्राइशन क्यारे स्टॉप करी शगाए क्यारे आव बंद करी शगाए वे वस्तु थाई सके के आमां थी बदा बाड़क को नॉमल जगा सारा रीकवर थाई गया कोई पन स्टेप पर बाड़क नू हार्टेट मोर देन हंडर्ड आवियू कलर थोडू पिंक थाई गय सारू क्राइक अक्टिविटी थाई गयी छे तो आवा बदा क्राइटेर आपने जुआ मणे तो आपने पाच्चु जे पन बाड़क ने नॉमल वर्मर क्यार राखिये औने अने अड्मिशन राखिये चे किटलू तम्हें रीससिटेशन करियू छे जिमके खाली 30 सेकेंज म पन तमारे अने वधरे टाइम्स हुदी मुर्दां 30 सेकेंज अने अंबू बैग आपियू छे चेस्ट कंप्रेशन गयू छे इंटुबेशन करू पएडू छे तो उच्छा मा उच्छू 24 कल्लाग तमारे एना अना अप्जाव करू पड़े अना बदा वाइटल्स होई छे अपने जिम जो यू बदाज SPO2, हार्ट रेट, अना रेस्पिरेटरी रेट अना ब्लड ग्लुकोस लेवल, अपने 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 बदा वाइटल्स अने बैजिक चे अवस्तु ध्यानवार आख़ी जोए क्या बदा मा पन सुधार आवी रियो छे किन नहीं अना अपने त्यारे रिससिटेशन स्टॉप करिये छे, जिमके 15-20 मिनिट्स तमें बद्दा स्टेप बराबर रिते करियाला होई, जिमके प्रापर पोजिशन अफ अंबू करी छे, बराबर इंटुबेशन नी पोजिशन छे, इफेक्टिव वेंटिलेशन आपियू छे, चेस् 15-20 मिनिट्स त्रॉंट डोस अफ एड्रिणाली ना प्या, बद्दुश थायू, छत्ता पन बाड़क मा कोईज इंप्रूमें न थी, हार्ट रेट जीरो रेचे, रेस्पिरेशन बिल्कुल स्पॉंटेनस न थी, कोई पल्स तमने पैरिफरल मा फील न थी थाता, तो आपन खारे पड़ती खोड खापणों होई छे, जेना कारण आपने कहीं कि आनू आगण कोई आउटकम न थी, तो एवा बाड़को, 400 ग्राम नी नीचे ना, एवा बाड़को, तो आपने एवा बाड़कोने, अगर पैरेंस नी पर्मिशन होए, तो आपने रीससिटेट नाच कर अगर ने बद्दू थांवारू ना, तो प्लस ने लामबा गाड़ें जिवा ना, चांसेस पन घणा ओचाँ छे, तो एवा बाड़को होई, तो आपने एमा रीससिटेशन शूरुवा अथमा चे भी डिलिवरी थाय, अन्ने पैरेंस नी कंसंट होई, तो पछिए आपने स्टार्ट नथी करता अथा स्टिल बॉन होई तो पर आपने यू नथी करता हुए आप बद्धा साथे एक अगत्यानी वस्तु मने एवी लागे के जारे अखी टीम बाड़ाक नू रिसे सिटेशन करती होई त्यारे पाचु ये तो जोड़े जोड़े याद राखवान उच ये गणी वख़ते हुँ थाए के स्पोंटेनियास ब्लीडिंग त्यां चालतु होई नहीं आपने रिसे सिटेशन मा पड़ा होई न बालक ने बचाई दियाने पिली बाजू माता मृत्य पामी ये तले गणी वख़ते आपने बनने ठेकाने चो के अरोग्ये ना कर्मी तर पासे तमाम स्टाफ अने वगेरे वगेरे अवेलेबल होई जोई मारे एक मैडम अपने ये प्रस्टन पूछो जाए के धरी लोगे रिसे सिटेशन आपने पूरू थाई ने आपने बाड़क ने हाल पूर्तु सेव पन करी लीदू तो पच्छी एक क्या सुधी आपने पो अपने किटला मिनिट सुधी रिसेसिटेशन आपने खूब अगत यहनु छे जिमके अपने की दूखे शुरुआतनी गोल्डन में अगर एमा बेजिक अपने स्टुमुलेशन ने केर करी ने जस्ट आपी नावी गई तो ये लोकाने खाली अपने मदर पासे तो आपी सक्क अपने जोतारे हो कि बाड़क मां कोई तकलीफ नाथी ने वीते परन्तु जेनों अपगास कोल 0-2 छे आपने बहुच अगरेसिव वेंटिलेशन ने आप्यू होई तो ये लोकाने तो आपने चोविस कल्लाक तो अब्जर्व राकूँज पड़े और एवा बाड़क को अपने खबब पड़े के बाड़क ने शुरुवात ना जे हाइपोक्सिक डामेज रहुचे तो हवे एनू कॉम्प्लिकेशन्स नथी आउता के नहीं जेमके बाड़क नूँ शुगर लेवल जह छे ए ओचा नॉर्मल रहे छे के वदगर थाई छे इना काडियक अक्टिव बागी रूटीन केर वाड़ा शुरुवात एक अगब स्टेप्स ना होए तो एचोविस कल्लाक ने अंदर तो वांदो नथी आउता खुब सरस यहां हुँ एक पीपीटी मा एक छेलली पन बहुँ सरस स्लाइड बतावा मांगीश यहां डिलीवरी थाया पची तरत बाड़क डॉक्टरन नी आंगडी पकड़े छे कि मारे आद जिवू छे आ पृत्वी पर बहु बहु आगड़ वद्वू छे अन्ने तमे म किटलाए बाड मृत्यू अटक्षे यहो मन विश्वास चे तो त्यरे आ स्टुडियो मा पदार वबदल डॉक्टर नीशाबेन उपाद्याए बाड रोग निशनात अने लेक्टेशनल कंसल्टन्टनू हर्दिक आभार मानिने विर्मोशो आभार